दोस्तों हमारी धर्ती अनेक छोटे बड़े मध्यम आकार एवं रंग बिरंगी खुपसूरत पच्चियों से भरी पठी है ये सभी पच्चियां मिलकर हमारे इकोसिस्टम को संतुलित एवं मजबूती प्रदान करती है पच्चियों के इसी क्रम में यह महोक या महोक नाम का एक खुपसूरत पच्ची भी है जिसे अंग्रेजी में ग्रेटर कोकाल पच्ची या क्रोफेशंट कहा जाता है बैज्यानिक वर्गीकरण में यह पच्ची गण कुकुली फोर्मिस तथा कुल कुकुलीडी का सदस्य है तथा इसका बैज्यानिक नाम सेंट्रोपस साइननसिस है यह पच्ची मुक्रूप से एसिया में भारत, चीन, इंडोनेसिया आदि में पाया जाता है इसका आकार काले कुवे यानि वन काक के बराबर होता है और इनके सरीर का रंग गले से पूछ तक चमकीले काले रंग का वपंख के उपरी हिस्सा गहरा कत्थई या लाल रंग का होता है जबकि इसकी आखें रक्त रंजित लालिमा लिये होती है यह पच्ची का फिसांत वा सरमीले सुभाव का होता है यही कारण है कि यह मानों से दूरी बना कर रहता है इसका आवास मकरूब से बागबगीचों, जहारी, जंगल, घास के मैदान, गाओं के पास आदी जगों पर खोता है और यही पर यह भोजन की तलास करते हुए अक्सर दिखाई देते हैं भोजन में यह पच्ची कीडे मकोडों, घोंगे, छिपकली, गिरगीट, छोटे चूहे या अन्य पच्चियों के अंडे वा नाजुग बच्चों को खाता है दोस्तों, यह पच्ची कोयल परिवार का होते हुए भी उसकी तरह गोंसला पर जीवी नहीं होती है यानि यह अपने अंडे दूसरे के गोंसले में नहीं रखती, यह अपना खुद का गुंबद नुमा गोंसला किसी ब्रिच की दुशाखित साखाओं पर बनाता है तथा उसमें मादा महोक पच्ची तीन से पांच तक अंडे रखती है जो सफेद हुआ कोनों पर चप्टे से होते हैं दोस्तों मुझे उम्मेद है कि महोक पच्ची से समंदित यह जानकारी आपको अच्छी लगी होगी बहुत जल्द हम फिर एक ऐसे ही नए एवं रोचक जानकारी से युक्त वीडियो के साथ हाजिर होंगे तब तक के लिए नमस्कार जोस्तों आपको जाल नमस्कारी खर्फ़र्ट